अब एक ऐसी स्थिति आन पड़ी है अनु के सामने कि उसको अपने परिवार के लिए एक शील्ड बनकर फिर से रक्षा करनी होगी, क्योंकि अब उसके और उसके हस्बैंड अनुज के बीच में आ चुकी है एक बहुत बड़ी दीवार। वे दोनों अक्सर आजकल लड़ते झगड़ते दिखाई देते हैं और उनके opinion भी मैच नहीं करते। वे एक दूसरे को सपोर्ट नहीं दे पा रहे, अकेला महसूस कर रहे हैं। खास करके अनुज और उसे माया की कंपनी अच्छी लग रही है। वहीं वनराज को ये सच बता देती है अनु कि वे उसे पसंद नहीं करते।